Hello friends, welcome back to my YouTube channel the Vani classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HPTET ARTS का जो आज एग्ज़ाम हुआ था, यानी कि 7 august 2022 को, उसकी चाइल्ड psychology section. ठीक है, इस वीडियो में हम 30 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे चाइल्ड साइकोलॉजी के, और आपको ये भी बताना है कि आपका पेपर कैसा हुआ और आपके 30 में से कितने मार्क्स बन रहे हैं। ठीक है, और मैं कोशिश करूँगी कि सभी आंसर्स आपको सही बताऊं, बट अगर कोई क्वेश्चन गलत हो जाता है बाय मिस्टेक तो आप कमेंट करके बता सकते हो कि कौन सा आंसर उसका सही है उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से, जो है हु डेवलप्ड साइकोएनालिसिस, मनोविश्लेषणवाद का विकास किसने किया? जॉन बी वॉटसन, बी ने सिगमंड फ्रूड या फिर डी कार्ल रोगर्स। तो ये क्वेश्चन हमने पहले भी सॉल्व किया था कि जो साइकोएनालिटिक थ्योरी है पर्सनैलिटी की, वो दी है सिगमंड फ्रूड ने, इसलिए साइकोएनालिसिस को उन्होंने ही डेवलप किया। Right answer is option C, that is Sigmund Freud. Next question, which of these is not a type of long term memory? इनमें से कौन सी लॉन्ग टर्म मेमोरी का टाइप नहीं है, यानी कि वो शॉर्ट टर्म मेमोरी है। ठीक है, declarative memory, working memory, episodic memory या फिर डी सिमेंटिक मेमोरी। सो जो शॉर्ट टर्म मेमोरी है वो होती है हमारी वर्किंग मेमोरी, थोड़े समय तक हमें याद रहता है इसमें। ठीक है, next one, who propagated two factor theory of personality? अब आपने ध्यान से देखना है, यहाँ पे पर्सनैलिटी की बात की गई है, इंटेलिजेंस की नहीं। अगर इंटेलिजेंस होता तो आंसर होता आपका स्पेयरमैन, बट नहीं, अगर पर्सनैलिटी की बात है टू फैक्टर थ्योरी तो वो दी है आइजेंक ने। Option D is the right one. Next question, which method is not a projective method for personality measurement? इनमें से कौन सा ऐसा मेथड है जिससे पर्सनैलिटी मेजर नहीं की जा सकती है? TAT, Rorschach ink blot test, questionnaire, sentence completion test. Right answer होगा option C, that is questionnaire, प्रश्नावली। Next one, which of the following is most essential component of experimental method? निम्न में से कौन सा प्रयोगात्मक विधि का सर्वाधिक आवश्यक अवयव है? Matching of subjects, observation of behavior, controlled conditions, study of behavior. सही आंसर होगा option C, that is controlled conditions. Okay, next one, filling new information into existing schemas is known as. तो ये क्वेश्चन आया आपको जीन पियाजे की थ्योरी से, जहां पर उन्होंने स्कीमास की बात की थी। ठीक है, सो उसमें ये कहा गया था कि अगर आप न्यू इन्फॉर्मेशन को ऐड करते हो पिछले एग्जिस्टिंग स्कीमास में तो उसको कहा जाता है असिमिलेशन। क्या कहा जाता है? असिमिलेशन, आत्मसातकरण। Option B is the right one. Next question, the conditioned stimulus in Pavlov conditioning in. हमने बहुत बार बात की है इस क्वेश्चन की, जेबीटी का टेट हुआ था उसमें भी क्वेश्चन आया था, बट इसमें पूछा गया है कि कंडीशनड स्टिमुलस कौन सा था पावलोव की थ्योरी में। सो वो थी हमारी बेल, ठीक है, और अनकंडीशनड था हमारा food. Okay, next one, meaning of Gestalt is. Gestalt का क्या अर्थ होता है? As a whole, as a change, as a behaviour, as a machine. तो गेस्टाल्ट का अर्थ होता है एज अ होल, समग्र रूप से। Okay, Next one, who use the word intelligence quotient first? सबसे पहले आईक्यू शब्द का यूज किसने किया? टर्मन, हल, अल्पॉट या फिर डी स्टर्न। तो इसका यूज किया विलियम स्टर्न ने। Option D is the right one. बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो हमने पहले डिस्कस किए हुए थे हमारी प्रीवियस वीडियो से, ठीक है। Next one, students of disadvantage groups should be taught along with the normal students, it implies. अगर कोई डिसएडवांटेज ग्रुप के बच्चे हैं तो उनको नॉर्मल बच्चों के साथ पढ़ाना है तो उसको क्या कहा जाता है? Special education, integrated education, exclusive education, inclusive education. तो इसको कहा जाता है इंक्लूसिव एजुकेशन, समावेशी शिक्षा, पहले भी हमने पढ़ा था। Next question, which factor is important in human development? कौन सा ऐसा फैक्टर है जो मनुष्य के विकास के लिए महत्वपूर्ण है? Heredity, environment, heredity and environment, none of these. So दोनों, हेरिडिटी भी और एनवायरनमेंट भी, दोनों फैक्टर्स इंपॉर्टेंट है ह्यूमन की डेवलपमेंट के लिए। Drive theory is related with, drive theory किससे रिलेटेड है? लर्निंग, इंटेलिजेंस, मोटिवेशन या फिर ये personality. So drive theory related है मोटिवेशन से, हमने पढ़ा था ये, आपको याद होगा तो, है ना। Next one, the capability of understanding and discriminated the feeling and emotions of oneself and others is called. ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया था प्रीवियस ईयर्स में, ठीक है। Practical intelligence, emotional intelligence, spiritual intelligence या फिर नन ऑफ दीज। सो इसको कहा जाता है इमोशनल इंटेलिजेंस, ठीक है। Option B is the right one. Who develop thematic apperception test? ये भी क्वेश्चन हमने किया था। थीमेटिक एपरसेप्शन टेस्ट किसने डेवलप किया? Murray, Morgan, Edward Murray and Morgan Voth. तो ये टेस्ट दोनों ने, मुर्रे एंड मॉर्गन दोनों ने ही डेवलप किया, है ना। Next one, sixteen P F is used for measurement of, JBT TET में भी पूछा गया था, बट उसमें पूछा गया था कि जो सिक्सटीन पी एफ टेस्ट है पर्सनैलिटी को मेजर करने का, वो किसने दिया? तो ये दिया था कैटल ने, और राइट आंसर क्या होगा? पर्सनैलिटी को मेजर करने के लिए इसका यूज होता है। Who classified introvert extrovert personality? Introvert extrovert personalities की जो टाइप्स थी ये किसने दी हैं? Jung, Trotter, Thorndike, none of these. So ये तीन टाइप्स दी हैं युंग ने। Option A is the right answer. Okay, next one, which one of the following can be considered as contribution of Kohlberg's theory? Options चार है हमारे पास, बट मुझे लग रहा है कि इसका राइट आंसर होगा option A. His theory has supported an association between cognitive maturity and moral maturity. Okay, तो आपको देख लेना, बाकी हम आंसर की से भी देख लेंगे, है ना। Which one of the following is an emotion? इनमें से कौन सा एक संवेग है? मेमोरी, फियर, अटेंशन, स्टिमुलस। तो जो फियर है, जो डर है, ये एक तरह का इमोशन है। Okay, which of these is first phase of creative thinking? Creative thinking का पहला चरण क्या होता है? Incubation, illumination, preparation, none of these. So हम क्या करते हैं, सबसे पहले प्रिपेयर करते हैं, प्रिपरेशन होती है, तैयारी।
Option C is the right one. Next question, who propounding the theory of trial and error? बहुत ही इजी, सभी को आता होगा ये। स्किनर, गेस्टाल्ट, पावलोव या फिर D Thorndike. So trial and error theory दी थी थॉर्नडाइक ने। Option D is the right one. Okay, correct formula to calculate IQ. लगभग हर वीडियो में हम देखते थे कि आईक्यू को कैलकुलेट करने का क्या फॉर्मूला था और बहुत सारे क्वेश्चंस भी हमने डिस्कस किए थे, है ना। तो जिन सभी ने videos देखी उन सभी को पता होगा। राइट आंसर होगा mental age divided by chronological age multiply by 100। Option B is the right one. Next question, child's tendency to respond similarly to stimuli that are similar to conditioned stimulus is readiness, acquisition, generalization या फिर डिस्क्रिमिनेशन। तो इसको कहा जाता है जनरलाइजेशन। ये क्वेश्चन आया आपको पावलोव की थ्योरी से, ठीक है। Which of the following method help to study children with specific need? कौन सा ऐसा मेथड है जो हेल्प करता है स्पेसिफिक नीड वाले बच्चों को स्टडी करने के लिए? इंट्रोस्पेक्शन, इंटरव्यू, एक्सपेरिमेंटल या फिर केस स्टडी मेथड। तो ये होता है हमारा केस स्टडी मेथड, व्यक्ति अध्ययन। Prejudgment usually a negative attitude that is unverified. It is called wrong judgment, negative judgment, prejudice या फिर नन ऑफ द अबव। तो इसको कहा जाता है प्रीजुडिस, पूर्वाग्रह। Okay, mental structure that guide social and other cognition is called. जो मेंटल स्ट्रक्चर्स होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? सो मेंटल स्ट्रक्चर्स की बात हुई थी आपकी जीन पियाजे की थ्योरी में, जिसमें उन्होंने मेंटल स्ट्रक्चर्स को कहा था स्कीमास, ठीक है। Option C is the right one. Okay, next question, Electra complex was proposed by. Electra complex किसने दिया? Carl Jung, Skinner, Eysenck, all of the above. So Electra complex was given by Carl Jung. Option A is the right one. Okay, next one. Which of the following is not a type of psychophysical method of study of educational psychology? The method of minimum minimal changes or method of limit, the method of constant stimuli, the method of average or mean error, the method of modifying the individual attitude. तो I think इसका राइट आंसर होगा option D, that is the method of modifying the individual attitude. Okay, अगर कोई और है तो आप कमेंट भी कर सकते हो। Next question, which of the following is not a type of positive transfer of learning? इनमें से कौन सा पॉजिटिव ट्रांसफर ऑफ लर्निंग का टाइप नहीं है? तो ये होती है हमारी zero transfer. Who stated that psychology is a positive science of conduct of living creatures? Sir William McDougall, Francis Galton, Max Wertheimer, William James. तो राइट आंसर होगा option A, that is Sir William McDougall. Now last question of this video and this section also, which of the following is not a symptom of good memory? एक अच्छी स्मृति का लक्षण क्या नहीं है? Rapidity, average retention, accuracy, recall of right material at right time. Right answer होगा option B, that is average retention नहीं होनी चाहिए, ठीक है। सो गाइस, इस वीडियो में बस इतना ही। आपको कमेंट करना है कि आपका पेपर कैसा हुआ, 30 में से कितने मार्क्स आपके बन रहे हैं और हमारी वीडियो से आपकी हेल्प भी कितनी हुई, ठीक है। And thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye, take care.